नमस्कार दोस्तों, dekho sikho study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों 23/7/2017 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ग्रुप डी में जो सामान्य अध्ययन या फिर कहें सामान्य ज्ञान जीके जीएस के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उसका दोस्तों यहाँ पर जो है हल प्रश्न पत्र लेके आए हैं। 6 नंबर ये है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया था, एक चिकित्सीय जो है उपकरण इंडोस्कोप खालिस्तान है के सिद्धांत पर कार्य करता है। जो इंडोस्कोप है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा मुंह में ऐसे डाल करके देखते हैं क्या हुआ है। तो दोस्तों इंडोस्कोप दोस्तों जो है एक चिकित्सीय उपकरण है और ये काम करता है संपूर्ण जो है आंतरिक परावर्तन पर, संपूर्ण आंतरिक जो है परावर्तन पर दोस्तों ये कार्य करता है। जब आपतन कोण आ, आ, क्रांति कोण से दोस्तों ज़्यादा होता है, जो क्रांति कोण होता है उससे ज़्यादा रहता है, तो आपतित किरणें दोस्तों दूसरे माध्यम में न जाकर के उसी माध्यम में दोस्तों परावर्तित जो है हो जाती हैं। तो इसको क्या कहते हैं, इसको दोस्तों जो है पूर्ण जो है आंतरिक परावर्तन कहते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपका हीरे का चमकना और जल में पड़ी परख नली का चमकना और आपके कांच में जो दरार पड़ जाती है, फूट जाता है देखते होंगे, उसमें चमकना, रेगिस्तान में जो मृग मृचिका बनता है, ये सब। नेक्स्ट बात करेंगे, देखिए क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया था, पिछली बार पूछा गया था किस टीम ने आईपीएल 2017 का जो क्रिकेट का कप जीता था, तो उस समय का जो क्वेश्चन का आंसर होगा वो मुंबई इंडियंस होगा, लेकिन अभी पूछा जा सकता है 2022 वाला। तो आईपीएल 2022 का यहीं पर 22 कर लीजिए, 2022 का दोस्तों जो है वो जीटी है, गुजरात टाइटंस कह सकते हैं, और इन्होंने दोस्तों राजस्थान को हरा करके 7 विकेट से दोस्तों जीता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे चौसठवां दोस्तों जो है राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ जो है सहायक अभिनेत्री के लिए किसको चुना गया। तो दोस्तों सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के दोस्तों जो है वो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जायरा वसीम। जायरा वसीम को दोस्तों यहाँ पर चुना गया है, ठीक है, यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों चौसठवें जो हुआ था उसमें फिल्म फेयर पुरस्कार इसमें 2017 में दोस्तों किया गया था, और इसमें रुस्तम जो है फिल्म को दोस्तों जो है यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए मिला था रुस्तम, मतलब जो आपके अक्षय कुमार हैं उनको, और साथ साथ जो फिल्म नीरजा है इसमें दोस्तों जो है सोनम कपूर को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था। लेकिन यहाँ पर सहायक अभिनेत्री की बात यहाँ पर हो रही है। सहायक अभिनेत्री का दोस्तों जो है जायरा वसीम को फिल्म जो दंगल है उसमें दोस्तों जो लड़की हुई है, मतलब जो लड़कियां दोनों लड़ती हैं उसमें एक जो है उनको उसमें मिला है। और दोस्तों जो है छठवां जो है फिल्म फेयर पुरस्कार बात करें 2019 वाला, उसमें ये 2017 वाला पूछा गया था, ठीक है, ये 17 वाला पूछा जा रहा है। और छठवां जो हो जाएगा वो 2019 का हो जाएगा। तो 19 में दोस्तों जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो विक्की कौशल को उरी फिल्म के लिए, और आयुष्मान खुराना को दोस्तों जो है अंधाधुन के लिए, अंधाधुन के लिए। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो कीर्ति सुरेश जो कि साउथ की बहुत सुंदर अभिनेत्री हैं, उनको दोस्तों यहाँ मिला है फिल्म महानती के लिए, ठीक है। और सहायक अभिनेत्री की बात करें तो सुरेखा सिकरी को फिल्म बधाई हो के लिए, और दादा भाई दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है अमिताभ बच्चन को। ये सब याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से कौन सा नृत्य दोस्तों पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। देखिए पश्चिम बंगाल से संबंधित पूछा गया है, तो ऑप्शन के अनुसार अगर आप चलेंगे तो ये जानते हैं कहाँ पर है, ये दोस्तों जम्मू कश्मीर का है या फिर कश्मीर कह सकते हैं, राउफ। और घूमर किसका है, घूमर आप जानते हैं राजस्थान का है। रासलीला कहाँ है, यूपी का। बचा कौन सा, छऊ। छऊ दोस्तों आपको कहीं कहीं झारखंड भी आपको मिल जाएगा, तो आप वही एरिया है आपका, वही बेल्ट है, उसमें कभी कभी ऑप्शन से आप पकड़ेंगे तो आंसर सही बता देंगे, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्न में से चित्रकला के कौन से प्रकार की उत्पत्ति राजस्थान में हुई है। तो दोस्तों फाड़ जो है, फाड़ जो है इसकी जो है चित्रकला की उत्पत्ति राजस्थान में हुई है। आप जानते हैं राजस्थान में राजपूत हैं और चीड़ फाड़ देते हैं, ऐसे आप याद कर सकते हैं, कोरिलेट कर सकते हैं। राजस्थान की सबसे प्राचीन ये चित्रकला है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पुस्तक पूछा गया है आपका, one life is not enough. ये दोस्तों एक लाइफ किसी के लिए इनफ नहीं है, ये कौन कह रहा है, मतलब किसके द्वारा दोस्तों ये लिखी गई है पूछा जा रहा है। तो दोस्तों ये नटवर सिंह जी जो हैं आपके पूर्व विदेश मंत्री हैं, इनकी आत्मकथा है one life is not enough, ठीक है। कुछ बुक्स हैं और देख लीजिए, जैसे विनोद राय जी का है नॉट जस्ट एन अकाउंटेंट, ये है इनका विनोद राय जी का। शशि थरूर जी का देख लीजिए, जैसे कि आपका why I am a Hindu, the Hindu way, the paradoxical prime minister, ये सब शशि थरूर जी का है। अमरीश त्रिपाठी जी का दोस्तों जो है आपका शिवा ट्रायोलॉजी आपका हो जाएगा, उसके बाद इमोर्टल इंडिया, रामचंद्र सीरीज, ये सब जो है अमरीश त्रिपाठी जी का है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों जो है भारत के मौजूदा बंदरगाहों को आधुनिक विश्व विश्व स्तरीय बंदरगाहों में बदलने के लिए भारत सरकार द्वारा द्वारा जो है परियोजना शुरू की गई थी। परियोजना पूछा जा रहा है तो सागरमाला परियोजना आप जानते ही हैं, काफ़ी चर्चा में भी रहा था। और 2031 जुलाई 2015 का दोस्तों ये मंत्रालय दोस्तों दोस्तों ये आरंभ किया गया है। और इसका मतलब ये है कि जो भी हमारे बंदरगाह हैं इसको टॉप लेवल का बनाना या फिर जो है विश्व स्तरीय बनाना, इसका मेन जो है मोटिव है। नेक्स्ट बात करेंगे, भारत में खालिस्तान को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो दोस्तों भारत में जो है विज्ञान दिवस जो है यहाँ पर 28 फरवरी को दोस्तों जो है सी वी रमन जी को जानते हैं, रमन प्रभाव 1930 में दोस्तों जो है इनको नोबेल पुरस्कार मिला और विज्ञान भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। उन्हीं पर दोस्तों ये आ, मनाया जाता है उन्हीं के जन्म के उपलक्ष्य में दोस्तों 28 फरवरी को। और 2022 का जो थीम था वो याद रखिएगा, integrated approach in science and technology for sustainable future. तो राइट आंसर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में एक हजार, सॉरी यहाँ पर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार दोस्तों रन बनाने वाले जो है पहले बल्लेबाज कौन थे पूछा जा रहा है, तो दस हज़ार रन बनाने वाले पहले जो आपके बल्लेबाज थे वो थे सुनील गावस्कर जी। यही पूछा जा रहा है आपसे अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में दोस्तों जो है सबसे पहले की बात करेगा, कई लोग अब तो बना चुके हैं यहाँ पर, तो आपका सुनील गावस्कर जी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बल्लेबाज थे और उन्होंने ये उपलब्धि दोस्तों जो है उन्नीस सौ सतासी में, सतासी में दोस्तों प्राप्त की थी। और गावस्कर के पूर्व टेस्ट मैच में सर्वाधिक रन दोस्तों बने थे कितने यहाँ पर दोस्तों अस्सी आपका बत्तीस जो बना था, मतलब इनसे पहले जो एक टॉप था, मतलब कहेंगे कि मतलब हाई रैंकर पर थे, वो तिरानवे मैचों में दोस्तों वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी थे गाराफील्ड सोबर्स इनका नाम है, इन्होंने बनाए थे दोस्तों, ठीक है। तो इन्होंने जो उनका तोड़ दिया और दस हज़ार रन बनाए, आठ हज़ार बत्तीस रन इन्होंने बनाए थे, ठीक है। अभी बात करें तो सर्वाधिक रन आप जानते हैं सचिन तेंदुलकर जी का, आपका पंद्रह हज़ार नौ सौ इक्कीस रन इन्होंने बना रखा है। और अभी बात करें ऑस्ट्रेलिया के जो पूर्व कप्तान रहे रिकी पोंटिंग जी, उन्होंने दोस्तों जो तेरह हज़ार तीन सौ अठहत्तर रन बना रखे हैं, दूसरे स्थान पर वो हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य सबसे कम आबादी? तो दोस्तों सबसे कम जो आबादी थी वो सिक्किम की थी, यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है, सिक्किम की। इसके बाद दोस्तों मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और जो है गोवा, नागालैंड का है, ठीक है, तो देख लीजिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे इसी में दोस्तों एरिया के हिसाब से सबसे छोटा बताइएगा, जिसे सिक्किम तो हो गया वो आपका आबादी के हिसाब से, एरिया के हिसाब से सबसे छोटा जो है राज्य बताइएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भारत में किसका जन्मदिन दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस, युवा दिवस दोस्तों जो है स्वामी विवेकानंद जी, बारह जो दोस्तों जो है अक्टूबर सॉरी बारह जनवरी, बारह जनवरी दोस्तों जो है इनका क्या है ये आ, मतलब आ, कहेंगे कि राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और उन्नीस सौ चौरासी से दोस्तों जो है प्रत्येक वर्ष किया जा रहा है। और इनका जो जन्म है वो आपका बारह जनवरी को ही, बारह जैन को ही आपका हुआ था। कितने सन में आपका अठारह सौ तिरसठ में दोस्तों ये हुआ था इनका जन्म, ठीक है। और जानते हैं राम कृष्ण जी जो दोस्तों इनके जो परमहंस जी जो है इनके गुरु थे। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश में खालिस्तान है का जो है पगला बाबा मंदिर अपनी कठपुतली प्रदर्शन के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के कहाँ पर ये पगला बाबा मंदिर है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर कठपुतली प्रदर्शनी होता है, इसीलिए पूछा जा रहा है, क्योंकि देखिए कुछ मंदिर इसलिए पूछा जाता है कुछ उसमें अलग होगा। तो यहाँ पर ये जो है आपका मथुरा वृंदावन वाला, तो वृंदावन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, पगला बाबा मंदिर है, कई लोग घूमने भी गए होंगे। यहाँ पर कठपुतली की अद्भुत प्रदर्शनी होती है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर देखिए चना मद्रा, चना मद्रा निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का लोकप्रिय पकवान है दोस्तों? तो ये हिमाचल प्रदेश का है चना मद्रा, याद रखिएगा दोस्तों। इसमें क्या होता है, दही का जो है ग्रेवी में दोस्तों काबुली चना को पकाकर बनाया जाता है ये, तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, क्वेश्चन है आपका खाली स्थान है, उत्तर प्रदेश राज्य का वृक्ष पूछा है, तो जो राजकीय वृक्ष है वो है अशोक। अब कुछ यहाँ पर और देख लीजिए, जैसे आपका फूल पूछ लेगा तो क्या होगा, पलाश, पलाश का फूल। और जंतु कहेगा या फिर जो है जानवर कह देगा, जानवर कह देगा तो कौन सा करेंगे, जानवर कह देगा बारहसिंगा। बारहसिंगा को और भी कुछ कहते हैं, वो भी आपका आ जाता है। और जलीय जीव कह देगा तो क्या कहेंगे, जलीय जीव जो है, जलीय जीव जब भी पूछ देगा तो आप मछली जो होती है कौन सी आपकी जो है सूस जिसको बोलते हैं, ये आपका हो जाएगा। और आपका राजकीय पक्षी पूछ देगा तो सारस हो जाएगा, ठीक है, शील या सूस कुछ कहते हैं उसको। फिर उसके बाद कौच भी इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये सब याद रखेंगे। जो राजकीय चिन्ह है उसमें दोस्तों मछली है, तीर कमान है, तो सब चीज़ें याद रखिए क्योंकि एक एक क्वेश्चन में बहुत आगे पीछे लोग हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, बौद्ध परिषद खालिस्तान है में आयोजित की गई थी, जहां बौद्ध धर्म दो संप्रदाय हीनयान और महायान में विभाजित हो गया। तो दोस्तों ये कहाँ पर दोस्तों ये परिसर दोस्तों था, तो दोस्तों ये कश्मीर में आयोजित की गई थी। और चतुर्थ दोस्तों जो है बौद्ध संगीति का आयोजन प्रथम सदी में दोस्तों कश्मीर के कुंडल वन में, कुंडल वन में दोस्तों हुआ था। और दोस्तों कनिष्क के शासनकाल में वसुमित्र के दोस्तों जो है अध्यक्षता में ये हुई थी। इसी में दोस्तों जो है आपका हीनयान जो कि आपका रूढ़िवादी या फिर कहें कि निम्न मार्गी कहा जाता है इन्हें, और जो महायान दोस्तों, तो जो हीनयान है वो श्रीलंका, वर्मा, जावा इसमें है। और जो महायान है दोस्तों वो आपका जो है बोधिसत्वों को मानते हैं ये लोग दोस्तों, तिब्बत, चीन, कोरिया, मंगोलिया आदि देशों में है। तो यहाँ पर कश्मीर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, दास वंश के किस सम्राट ने खालिस्तान जिल्ले इलाही की उपाधि प्राप्त की है दोस्तों? तो जिल्ले इलाही की उपाधि किसने प्राप्त की है, दास वंश के पूछा जा रहा है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गयासुद्दीन बलबन। गयासुद्दीन बलबन ने दोस्तों जो है जिल्ले इलाही यानी कि ईश्वर की छाया की उपाधि दोस्तों इन्होंने आ, मतलब प्राप्त की है। और आ, जो आपका आ, मतलब जो क्या कहते हैं इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है भगवान की दया और सुरक्षा है, ठीक है। और दोस्तों इसने कुछ और भी काम किया था, जैसे रक्त और लौह की नीति बलबन याद रखिएगा। और इसने दोस्तों जो है राजस्व सिद्धांत प्रतिपादित किया था, अच्छा काम किया था। बलबन ने ही दोस्तों जो है ईश्वर, शासक और जनता के बीच त्रि जो है पक्षीय संबंध दोस्तों जो है लाया था। साथ साथ दोस्तों जो सिजदा और पैबोस वाला जो हाथ चूमने वाला घूम और पैर पड़ने वाला जो है इसे करके वो अलग ही तरीका है चूमने वाला, तो देख लीजिएगा आप लोग, सर्च कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा कैसे करते हैं, अब इसमें बता नहीं सकते।
तो दोस्तों वो जो परंपरा इसी ने स्टार्ट किया था, ठीक है, और जो इल्तुतमिश का चालीसा था इसको भंग कर दिया था। चलिए नेक्स्ट देखिए, अंग्रेजों के शासनकाल में न्यायाधीशों के रूप में भारतीयों की नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल उत्तरदायी था? देखिए अंग्रेजों के शासनकाल में न्यायाधीशों के रूप में भारतीयों की नियुक्ति के लिए तो कार्नवालिस थे। कौन थे? लॉर्ड कार्नवालिस। ये सत्रह सौ छियासी से तिरानवे तक दोस्तों ये रहे, ठीक है। तथा अगर बात करें दोस्तों तो ये याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, तिरानवे में जो है लॉर्ड आ, आ, मतलब कार्नवालिस कोड का निर्माण दोस्तों इन्होंने करवाया है। इसमें शक्तियों का पृथक्करण का सिद्धांत दोस्तों इन्होंने डाला था। नेक्स्ट बात करेंगे इलाहाबाद में दोस्तों जो है अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? देखिए जो है विद्रोह का नेतृत्व अलग-अलग जगह पर अलग-अलग लोगों ने किया था। आप जानते हैं जो झांसी में था वो रानी लक्ष्मीबाई जी ने किया था। कुंवर सिंह बिहार आप जानते हैं जो कि जगदीशपुर है, जगदीशपुर से, और आपका नाना साहेब जो कानपुर से किए थे, और इलाहाबाद से लियाकत अली, ठीक है। तो इलाहाबाद से लियाकत अली वही पूछा जा रहा है आपसे, लियाकत अली राइट आंसर हो जाएगा। कानपुर से तात्या टोपी और जो है नाना साहेब, और वहीं से आपका जो है झांसी से तात्या टोपी और झांसी की रानी, ठीक है, मतलब लक्ष्मीबाई जी। नेक्स्ट बात करें, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने अपने शासन काल में नौरोज जो है उत्सव को समाप्त कर दिया था? तो देखिए ये सब काम कौन करता था? ये औरंगजेब ये सब करता था। औरंगजेब का सुनेंगे तो आप दांतों तले क्या करवा लेंगे, उंगली। अब सुनिए थोड़ा, कुछ आएगा एग्जाम में तो सोलह सौ आपका अंठावन से सत्रह सौ सात तक, ठीक है, सेवन है ये, सत्रह सौ सात तक। तो ये देखिए थोड़ा इसका समझिएगा, इन्होंने दोस्तों क्या किया था, कुरान के, कुरान पर दोस्तों शासन करने का ये बनाया था दिमाग। और यहाँ पर अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा इन्होंने औरंगजेब का दोस्तों जो मुख्य लक्ष्य था वो भारत को दारुल हर्ब यानी काफिरों का देश कहता था, ठीक है, दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम बनाना था, मतलब इस्लाम का देश बनाना था। दारुल हर्ब मतलब काफिरों का देश से दारुल इस्लाम यानी कि इस्लाम का देश में परिवर्तित करने का था। उसने सिक्कों पर दोस्तों कलमा खुदवाया, तुलादान और जो आपका मतलब जो जो करके हम लोग का दान वान था ये सब, और झरोखा दर्शन जो देखते थे लोग भगवान झांकियों की, पारसी में जो आपका पारसी लोग जो हैं इनका जो त्यौहार है नौरोज का, हिंदू जो त्यौहार है इनको, इनके साथ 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 दोस्तों जो आपके सार्वजनिक जो गीत के समारोह होते थे सार्वजनिक रूप में, इस सब पर दोस्तों प्रतिबंध लगा दिया। और जनता को दोस्तों शरीयत के अनुसार दोस्तों रहने के लिए कहा। और औरंगजेब के मुताबिक दोस्तों जो है सार्वजनिक सदाचार निरीक्षक नामक अधिकारी भी नियुक्त किया गया था, ठीक है, एक अधिकारी भी नियुक्त किया था इसने। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में आ, से भारत में कौन सी नदी पश्चिम दिशा की ओर बहती है दोस्तों? तो लूनी नदी, लूनी नदी दोस्तों जो है ये पश्चिम दिशा की ओर बहती है, ठीक है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा?
डी हो जाएगा, ठीक है। ताप्ती, नर्मदा और जो आपका ये भी है, याद रखिएगा लूनी के अलावा, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर पूछते तो वो भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर जो है भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान निकोबार के खालिस्तान द्वीप में स्थित है। तो ध्यान दीजिएगा ये दोस्तों जो है बैरन द्वीप में स्थित है, ठीक है। एकमात्र ये क्या है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ये है और बैरन द्वीप में दोस्तों ये स्थित है, सक्रिय ज्वालामुखी है। बैरन ज्वालामुखी भी कहते हैं, अलग अलग नाम से बोलते हैं। तो यहाँ पर बैरन द्वीप में स्थित है, याद रखिएगा। इसको लोग पहले मानते थे कि सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है, जबकि 180 साल शांत रहने के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे, चौरानवे, पंचानवे और 2005 में दोस्तों 2006 में लगातार इसमें लावा निकलता रहा, विस्फोट हुआ। नेक्स्ट देखिए जो है बकरवाल जनजाति मुख्य रूप से भारत के खालिस्तान राज्य में रहती है। तो देखिए ध्यान दीजिए, जो माना जाता है, ऐसा वैज्ञानिक मानते हैं, इतिहासकार सॉरी मानते हैं, तो ये क्या कहते हैं, जो बकरवाल जनजाति है ये दोस्तों जो है इसको माना जाता है कि जो है इसका राइट आंसर जम्मू कश्मीर हो जाएगा। ये दोस्तों माना जाता है कि ये लोग जो है राजपूत से ही मतलब निकले हैं और बाद में दोस्तों इसमें दो पार्ट टूट गया है, गुज्जर और दोस्तों जो है बरकवाल। ये दोस्तों गुजरात के काठियावाड़ से कश्मीर तक दोस्तों चले गए थे वहाँ से, और बाद में जानते हैं कि जो है धर्म परिवर्तन इत्यादि में, और इनका जो उल्लेख है वो प्राचीन कश्मीर के इतिहास के दोस्तों जो कल्हड़ की जो राजतरंगिणी है उसमें दोस्तों नौवीं या दसवीं शताब्दी में कश्मीर के सीमा पर रहने का उल्लेख इनको मिलता है, ठीक है। तो माना जाता है, वैसे देखिए राजपूतों का देखेंगे तो अभी जो है चौंसठ कहा जाता है कि गोत्र वोत्र इत्यादि हैं। अब बाकी क्या क्या कब कब कहाँ कहाँ पार्ट हुआ ये सब खोज का विषय है और जैसा आएगा वैसा आंसर दिया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भारत की संविधान सभा में एकमात्र मुस्लिम महिला कौन थी। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, संविधान सभा में बात करें तो आपका 389 आपको मिल जाएगा, और मतलब महिलाओं की बात किया जाए तो 15 महिलाएं थीं, जिनमें से एकमात्र मुस्लिम महिला जो थी वो बेगम एजाज रसूल जी थी। संविधान सभा का मेन जो लक्ष्य था वो संविधान का निर्माण करना था, उसके बाद दोस्तों इसको भंग कर दिया गया, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे मतलब सजेशंस कई लाख लोगों से मिल करके एक एक लोग को सेलेक्ट करके जो है एक मतलब बनाया गया, उसके हिसाब से अलग अलग सबके मतलब वो कुछ और बताते थे, ये नियम होना चाहिए, ये नियम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उसमें तर्क वितर्क होते थे। लास्ट में ड्राफ्टिंग कमेटी बनी जिसके अध्यक्ष बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी रहे, जिन्होंने लास्ट मतलब ये कह सकते हैं मूल रूप या फिर कहें उसमें से क्या काटना है क्या छाटना है ये सब चीज़ें, ठीक है। तो बहुत ही मेहनत करके बना है संविधान हमारा। नेक्स्ट बात करेंगे स्वतंत्रता के बाद भाषाई आधार पर भारत का पहला राज्य कौन सा बनाया गया? तो भाषा के आधार पर सबसे पहले जो है आपका आंध्र प्रदेश राज्य बना है उन्नीस सौ तिरपन, चौवन भी रहे तो मार दीजिएगा। एक अक्टूबर दोस्तों जो है, अगर ऑप्शन में तिरपन नहीं दिख रहा है तो चौवन मार सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों जो है राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ से दोस्तों ये पास किया गया था, ठीक है। तो जैसा आएगा वैसा आंसर करेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। अब ग्रीन हाउस गैस समझिएगा, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। ग्रीन हाउस गैस उसको कहेंगे जो क्या करेगा, जो टेम्परेचर को बढ़ा देगा, ठीक है। कहाँ के टेम्परेचर को, जो भी प्राकृतिक वातावरण है उसके टेम्परेचर को बढ़ा देगा। तो इसको बढ़ाने में जो योगदान है कार्बन डाइऑक्साइड का है, मीथेन का है और आपका जलवाष्प का है। और भी हैं जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, आपका ओजोन आदि, तो ये सब हैं। तो जो नहीं है वो है हीलियम, तो वही यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये आपका पूरा पेपर सॉल्व था। आशा करते हैं कि आपको ये प्रीवियस ईयर पेपर का सॉल्व पसंद आया होगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए, साथ ही साथ ऐसे ही जो है एग्जाम रिव्यूज या फिर एग्जाम के पेपर्स को सॉल्व करने के लिए dekho sikho study इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Please like and share.